वेल्कम टो कंपूर्टर गयां कोड़िंग। आज हम बात करने वाले हमें होर टो क्रेट' ctml फोर्म। बहुत आसान तरिके से बताने वालों कि ctml कैसे बनाएं। सबसे पहले जान लेते हमें, कि ctml फोर्म होता क्या है। तो HTML form कई प्रकार के हो सकते हैं जैसे कि Sign-up form, Login form, Survey form और भी बहुत तरह के हो सकते हैं बट आज बात करने वाले हम लोग Student Registration Form के बारे में Registration Form बनाने के लिए तो first of all हमें तो एक application की जरूत पड़ेगी जैसे कि हमारे पास दो-दो application एक VS Code है और हमारे पास Sublime Text 3 है तो हम यूज़ करेंगे Sublime Text 3 का Sublime Text 3 ओपन कर लेंगे हम लोग डबल क्लिक करके यहाँ पर अल्रड़ी मैंने एक फाइल बना के रखी है Student Registration Form का तो यहाँ पर index.html से मैंने फाइल भी save कर रखी है यहाँ तो आप देख सकते है यहाँ पर तो हमारे जो body रहेगी body के इंदर हमे table बनाना पड़ेगा 1st open यहाँ तो हम यहाँ पर table बनाएंगे हम नहीं पर table बना लिया अब table के इंदर हमें यहाँ पर width mention करना पड़ेगा उसको यहाँ पर width mention करते हैं जैसे approximate हम यहां पर six लेते हैं 600 उसके बाद यहां पर जो हम नहीं विट लिया तो उसका height हम auto रखेंगे height तो हम नहीं बताएंगे उसको कितना है height हम auto डाल देंगे तो हो जाएगा approximate ले लेगा वो तो इसको हम लोग border दे देंगे border 2 दे देंगे हमने border दिया हुआ है border आ गया है लेकिन इसका हमने height mention नहीं किया है भी तर लेकिन अभी जब तक इसके अंदर हम कुछ देंगे यह तब दगाएगा नहीं तो हमने यहां पर तो अभी इसके लिखा करेंगे हम यहां पर registration form लिखने के लिए तो हमें head बनाना पड़ेगा तो head के लिए हम लोग use करते है table head यह हमारा यह उपर के लिए use करते है topic के लिए यूज के जाता है तो इसके लिए हम यहां पर क्या लिखेंगे जैसे कि हम यहां पर लिखते है इस्टूडेंट उसके बाद हम यहां पर लिखते है registration form यहां पर हम लिखते है इस्टूडेंट registration form यहां पर control प्लस एस करके save कर लेंगे चेक करेंगे यहां पर तो registration form आया है यह हमारा हो गया topic का यह हमें topic चाहिए उपर का अब इसके नीचे हमें लिखना पड़ेगा नेम होगे रहा जो भी हमारा date of birth है blood group सबकुछ mention करना पड़ेगा तो उसके लिए हमनों क्या करेंगे टेबल के अंदर ही में mention करना है सबकुछ उसके लिए हमनों क्या करेंगी उसके लिए हम यहां पर फरस्ट रफर यहां पर तो call span यूज करना पड़ेगा call span यहां पर जैसे के हम टू लाल देते हैं देखें यहां पर जाके call span जो ऊपर रहता है call span जो होता है वो column spacing के लिए use होता है जो अभी हम column डालने वाले तो column के लिए उसके लिए उसका पड़ेगा form tag के अंदर जैसी के में table row बनाना है first of all एक यहां पर ती आर लेने के बाद जैसे के हमारा एक टी आर लिया हमने एक टी आर लिया हमने एक टी आर लिया अब टी आर के अंदर में दो divide चाहिए मतलब दो column चैसे के में यहां पर नाम लिए अब इसके अंदर दो टीडी बना लेते हैं दो टीडी बन गया तो ऊपर वाला जो हमारा टीडी रहेगा इसको हमें वीद देना पड़ेगा वीद जैसे के हमने 600 अल्रेडी दिया हुआ है लेकिन अब जैसे उसके अंदर दो डिवाइड करना है तो जैसे हम 300 करके ले ल इसकी जो हाइट रहेगी हाइट अप्रॉक्समेट लेना है फिफ्टी ले ले लेते हैं और हमें फॉस्ट कॉलम में लिखना क्या है वह यहाँ पर लिखना पड़ेगा जैसे हम यहाँ पर लिखते है योर नेम लिख देते हैं यहां से कंट्रॉल प्लस एस करके जाएंगे चेक करेंगे चेक करेंगे तो देखेंगे तो योर नेम का चुका है लेकिन यह क्याँ सें tremendous एर्म ही ए राइट साथ से निज्रास के लिए हम लोग क्या करते हैं यहां पर घृईन इसके पहले से घए तो इसके लेम क्या यूज करते हैं आपबर फॉसटा साल का यूज करते उसके बाद nbp sp का यूज करते हैं उसके बाद यहां पर प्रेस करके इसको कॉपी कर लेंगे कंट्रोल प्लस शी करके प्रेस करेंगे कॉपी करने के बाद में उसके आगे हम 4 ताइमस 5 ताइमस कॉपी कर देंगे Ctrl पलस Shar करके इस्को सेव कर लें सेव करने के बाद जाके देखेंगे यहाँ पर श पेस आ रहा है इससे देखेंगे तो आ चुका है हमें जितना इस पेस यहां लेपी साइड से चाहिए हहां से हम उतने डाइमस यहाँ पर कॉपी कर देंगे उतने time से यहां पर हम copy करेंगे जिब तक हमारा यहां पर नहीं आता आ जिससे हमें मुझे इतना ही चाहिये तो आप जितने time से ही आपको center में चाहिए je out भी कर सकते हो बड़्त हमें इतना ही चाहिये तो हमारा यह फर्स टीडी हो गया आप यह थी के लिए हमें लिखना पड़ेगा तो कोई आता है तो कोई यहां पर है इसिएयन करने के लिए तो कि तो अपना यहां पर नामा लिखता है उन्हों का यू प्र Bakें यूस के उसPassos करें के बाद में इसके अंदर भी स्पेस ही है हमें इसके अंदर भी स्पेस देना पड़ेगा तो फरस्ट अफल यहां पर तो हमें तो एक इन्पूट बनाना पड़ेगा इन्पूट टैक का यूज करना पड़ेगा इन्पूट टैक्स लिखेंगे इन्पूट टैक्स लिखेंगे सेव करेंगे यहाँ पर देखेंगे तो हमारा आ डाल रहा है किक यहाँ पर हम प्रेट की पहले डाल किरेंगे जाके यहांपर इन्पूड के लिए पूरा इसपेस आ चुका है लेकिन यह इसके अंदर हमें कुछ है यह लिखके तो उसके लिए का यूज करेंगे टेक्स के बाद जो भी हमारा रहेगा यहां पर प्लेस होल्डर का यूज करेंगे प्लेस होल्डर का यूज करेंगे प्लेस होल्डर जैसे कि हम यहां पर डाल द पूरा टीयर से टीयर कॉपी करना आपको डारिक यह फार्म के अंदर ही फार्म के अंदर ही आपको जितने टाइम सही है आप उतने टाइम पेस्ट कर सकते हो बट यहां पे जैसे कि आपका यूर नेम है यूर नेम लिखा हुआ जैसे यहां पे आपका यहां पे जैसे कि आप लेताँ हो यहाँ पर fathername और प्रेस ओलडर जो हूंने दीए व्यववा यह पर भी fader लिक्के आना चाहिए तो यहाँ पर fader name लिक्क्न के आएगा अब चेर शिब तो refresh करेंगे यहाँ पर देखेंगे तो fader name यहाँ भी ऐक यहाँ पर करके लिख सकता है, ऐसा है, अब जैसे कि और चाहि Warum te Daniel यह जो हमारा उपर वाला टियार है यह टी यार से यह टीयार तक कुरा copy कर लेंगे इसको और यह टियार की नीचे यहमें paste कर देने थोड़ा यहाँ पर जीसमेट करना है इसके बाद चेक करेंगे फो यहां पर यहाँ देखुछा है का जी डियो बीडा यूज करेंगे कैसे eaten करते हैं उससे पहले हम इमेल देख लेते हैं एक लिए देखेंगे जैसे कि यह ट्यार से यह ट्यार कॉपी करना है आपको Ctrl-c इसके बाद यहांप़ पेस्ट करना है आपको डिरेक्ली पेस्ट करने के बाद peculiar name जानलीखा हुआ है यहापर बस आपको कुछ नहीं करना है बस आपको यहाप़ रेज करना है उसको इमेल कर देना है Ctrl Pluses करके जाएंगे चेक कर एंगे तो यहाँ पर इमेल हो चुका है लेकिन यहाँ पर Mother Name अभी भी Place Holder में आ रहा है तो यहाँ पर Placeholder में अमने Mother Name लिखा हूआ है यहाँ पर हम लोग इमेल कर देंगे इमेल लिख देंगे कंट्रूल प्लस और से यहां पर रिफ्रेस्च करदेंगे देखेंगे तो यहां पर इमेल आ चुका है कोई फोन नंबर आ है फोन नंबर पर डाल सकता है जीसकि हम इनकान कबी किए टें करके क्ठा हैे तो यहां पर Robocam यूर नमबर तो प्लेस होल्टर में जोज रहेगा प्लेस होल्टर में भी चेंज करना पड़ेगा उसको प्लेस होल्टर में जैसे कि में यहां पर लिख देता हूं यूर यूर नमबर यहाँ पर जाके चिक करेंगे देखेंगे तो यूर नमबर का यूर नमबर आपका आ चुका है यहाँ पर आप नमबर कितना भी डाल सकते हो आप ऐसे कितना भी नंबर आप डाल सकते हो तो आप दुसरे के लिए का करेंगेगा अब जैसे इसके अंदर भी हमें एक्लिर छिंज़स करना है जैसे के भी हमारा य Genwal ecosystem में कोई color फिल करना है तो उसके लिए भी हम क्या करेंगे इसे कि हमारा your name your name मौला यह है हमने width पहने यहाँ पर दिया हुआ है तो यहाँ पर का करेंगी bg color ले ले लेंगे bg color यहाँ लिख देंगे red डारीक भी लिख सकते हो आप color code भी लिख सकते हो यहां पर RAID देदेंगे Ctrl plus SS को save कर देंगे फिर जाके चिक करेंगे यहांपे देखी तो RAID यह हमारा RAID हो जाएगा ऐसे अगर हमें कोई कलर और भी है है तो जीक हो निचे वाले को कि बीजी कलर देना है तो बीजी कलर जैसे कि मैं यहां पर देता हूं यलो देते हैं यहां पर देखेंगे तो यलो आ जाएगा ऐसे और नीचे जाएंगे अगर इसके अंदर हमें कुछ देना है बीजी कलर देना है तो बीजी कलर जैसे कि यहां पर देता हूं मैं ब्लू यहा Ctrl Plus Z करके Cancel कर देता हूं सबको Ctrl Plus Z करना है जाना है आप देख सकते हो अब Your Name के बाद भी हमें Password जैसे भी कोई Password भी डालना है Password भी Mention करना है तो Password के लिए क्लिए क्लिए Yetr से Yetr First of all यहां पर copy कर लेंगे उसके बाद क्या क्लिए पासवोड के लिए यहां पर डाल देंगे से डाल देंगे यहां पर यूर नेम लिखा हुआ है इसको हम लोग रिमूव करेंगे यहां पर लिख देंगे पासवोड यहां पास्वड लिख देंगे , पास्वड लिखने की बाद यह प्लेस्वूडर जो है हमारा प्लेसवडर इसकá शोट करेंगे input में प्लेस्वेलर है यह पे यहां पे लिख देंगे max length max length जैसे कि हम यह यह पर 6 डाल देते हैं तो रख करके देखेंगे तो हम password कर लिखते हैं यहां पर यहां पर 6 ही आएगा जैसे कि मैं यहां पर डालता हूं यहां पर डालते हैं हम लोग, यहां पर 12 तक ही लेगा, 12 के आगे नहीं लेगा, यह यह max length इसलिए use करते हैं, इसके लिए जैसे कि अभी नीचे जाएंगे, अब कोई file attachment करनी है student को, उसके लिए क्या करेंगे, ctrl plus c करेंगे, पूरे को, यहां पर जाएंगे, ctrl plus v करेंगे, य यह जो हमारा password यहां mention किये हैं, इसको हम लोग बस file कर देंगे, file changes कर देंगे, और placeholder इसमें देना नहीं कुछ, max length remove कर देंगे, max length इसमें कुछ काम नहीं है, input file, जो भी हमारा यह input type होगा, यह इसको जैसे कि हमें यहां पर file देना है, input type file, बताना कि हमारे पास file है, इसको file पड़ेगा, input type text की जगे पर, जो हमारा placeholder रहेगा, placeholder remove कर देंगे, इसको remove करके, control places करके, save करके जाएंगे, check करेंगे, देखेंगे, तो हमारा file आ गया, यहां से कोई भी बंदा आके, attachment कर सकता है, जैसे कि हमें यहां से जाए, अपना file चूज करके, यहां से डाल सकता है, ऐसा रहेगा, यह file अगर डालते हों, आप लोग तो, use करना है तो, use कर सकते हैं, उसलिए use करते हैं, अब जैसे के यह, tr से ytr copy करते हैं, अब हमें चाहिए, क्या, dob जैसे कोई आता है, उसको dob डाला है, dob mention करना है, तो dob भी कर सकते हैं, जैसे कि इसके लिए क्या करना है तो input type यहां पर date डाल देंगे input type date डाल देंगे उसके बाद हमारे यहां पर place order बगेरा कुछ डालना नहीं है मैं बस इतना ही डालना है इसके बाद यहां पर control प्लेसे करके इसको save कर देंगे save करने के बाद चाके check करेंगे देखेंगे तो हमारा डीव भी आ गया जैसे डाल इसके बाद हम यहां पर मंत पर आते हैं जैसे कोई और मैं जेंडर मेंगे जेंडर मेंशन करना है तो इदर क्या करेंगे यहां से टीर से यह टीर कॉपी कर लेंगे इसी को नीचे जाएंगे paste कर देंगे बस changes क्या करना है जो हमने यहां पर डीओ भी लिखा हुआ है इसको यहां पर लिख देना है जेंडर इसको ही जेंडर लिख देना है लेकिन हमें जेंडर कैसा चाहिए रेडियो में चाहिए रेडियो फॉर्मेट में रेडियो कि उसको बोलते हैं अभी दिखाते हैं जिसे कि हमने यहां पर जेंडर चेंज कर दिया हुआ इंपूट टाइप म हुआ है तो हम क्या करेंगे इस जेट को कैंसल करके यहाँ पर रेडियो का यूज करेंगे रेडियो का यूज करेंगे इसके आगे हम यहाँ पर डाल देंगे जैसे कि हमारा यह रहेगा इसके हम जिसे इसके आगे डाल देते हैं फिमेल फॉस्ट अफर यहां पर mail डाल देते हैं जैसे की इसी को copy करना है नीचे paste करना है आपको इसी की आगे चिंदिस करना है जैसे ही हो गया female जैसे की और भी कुछ दिखाना है आपको तो यहां पर डाल सकते हो आप जैसे की अधर डाल देंगे यहां पर आके चिक करेंगे देख सकते हैं अब जैसे कोई भी आता है तो यहां पर select कर सकता है यहां देखेंगे तो select हो जाएगा ऐसा है तो अभी इसके नीचे हम लोग क्या बढ़ेंगे हमारा gender हो गया अब जैसे किसी को hobbies रहती है तो hobbies भी डालना है form के करेंगे इसके बाद यहां जैनल लिखा हुआ है बस यहां पर कॉपी कर देना है इसको hobbies कोपी करने के बाद में हमें इसकी जुरुत नहीं है इसको कैंसल कर देंगे इसको कैंसल कर देंगे मेल को भी कैंसल कर देंगे हमने यहां पर का यूज क्या था रेडियो रेडियो में क्या रहा था हम क्लिक कर रहे थे तो वापर हमें एक बुलिट दिखा रहे थे लिकिन यहां पर हमें क्या चेक बॉक्स चाहिए यहां पर हम यूज करेंगे इंपूट टाइप में रेडिय यहां पर हमने क्या लिखा हुआ था फर्स्ट कॉपी कर देंगे को कपी करने के बाद में ऐसे यहां पर अब्लूड हुए तो इसको हम जैसे की कई इह रड्ल कुछ बी डाल सकते हम यहां पर कि सॉंग लिख देते हैं कि जैसे कि यहां पर हम लोग डाल देते हैं कि कंट्रोल पर ऐसे सेव कर लेंगे सेव करने के बाद यहां पर जाके चिक करेंगे चिक करेंगे तो अब देख सकते हूं यहां पर चिक बॉक्स आ चुका है लुडो लव सॉंग अब यहां पर जैसे कि म तो check box में आएगा, क्योंकि हमने यहां पर check box use किया हुआ, input type हमें check box सही है, अब ही हमें जही है, जैसे कि हमने एक form बनाया हुआ है, अब कोई आये हैं, तो यहां पर सब डालने के बाद यहां पर submit करें, तो submit के लिए हमनों क्या करते हैं, तो जो हम यहाँ पर TD-TR है इसको सब को छोड़ देंगे यहाँ पर सब को छोड़ने के बाद में यहाँ पर सब TD-TR हम छोड़ देंगे सबसे नीचे आएंगे फॉर्म के अंदर ही रहेंगे बड़ जैसे यह फॉर्म है यह फॉर्म के अंदर ही हमें एक टीडी का बनाना है टीडी का एक class बनाना है टीडी का class बनाने के बाद ये टीडी का class बनाने के बाद ये टीडी जो open हमारा है तो open के दर हम लोग यहां पर width mention करेंगे के वीट मेंजिन करेंगे कितना 600 हमारा है पूरा इसकी हीट है इसकी हैड पर जैसे कि हम सेव कर के जाकर चेख करेंगे जरूल देखेंगे तो आ गया है लेकिन इक हमने क्या input टाइप में हम नहीं दिया वितत Nevertheless Input type में क्या रहेगा, तो Input type हमें देना पड़ेगा यहां पर पहले तो, Input type देने के लिए यहां पर हम लोग इंपूट का यूज़ करेंगे, इंपूट टैग का, इंपूट टाइप देंगे, जिसे कि हम यहाँ पर सब्मिट देंगे, सब्मिट का यूज़ करके, कंट्रोल प्लस एस करके, कंट्रोल प्लस हार करेंगे, देखेंगे तो हमारा सब्मिट का आ चुगा है, लेकिन हमें सें fem 2 use करेंगी कहां गया center में आ गया लेकिन form submit तो हो गया बट reset भी करना पड़ेगा की reset करेंगे तभी दूसरा पंदा पढ़ सकता है तो यहां पर reset का भी option देना पड़ेगा स्थरेच के लिए हमनों क्या use करेंगी reset के लिए हमनों गिसी में use कर लेते हैं जैसे कि हमने input type लिया हुआ है मैंने input type लिया हुआ है तो input type क्या करेंगे इसको control plus चिक करके पेस्ट कर देंगे बस submit की तके पर reset लिख देंगे reset लिखने के बाद यहां पर check करेंगे देखेंगे तो submit और reset का दोनों आया लेकिन दोनों में थोड़ा gap चाहिए में gap के लिए हमने यहां पर क्या किया था हमने यहां पर use किया था इसी को हम लोग यहां पर copy कर लेंगे website space के लिए बस यहां पर लाके इसके बाद हम एका submit के बाद चाहिए तो submit की बाद हम यहां पर नीचे paste कर देंगे कंच्रोल प्लस एप सेफ करेंगे। जाके च्छिक करेंगे दिखिएंगे तो स्पेश आगया। यह रहा मारा स्टुडेंड रेजिस्टरेशन फॉर्म। यह रहा मारा।